हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English Babu पर और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ। और दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक पैराग्राफ और ये जो पैराग्राफ है वो है आ, मदर के ऊपर। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो के अंदर ये सीखेंगे कि यदि हम कुछ एक पैराग्राफ बनाना चाहते हैं तो हम उसको कैसे बना सकते हैं English में। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको हर वर्ड की मीनिंग बताऊंगा जिससे ये आपको आसान आसानी से समझ में आएगा और यदि आप पैराग्राफ लिखना चाहते हैं तो इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को फिर हम शुरू करते हैं। और जैसा मैंने आपको बताया ये जो पैराग्राफ है वो है मदर के ऊपर। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। <clears throat> My mother is the all in all for me. क्या मतलब हुआ? ऑल इन ऑल का मतलब होता है सब कुछ। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? My mother मतलब कि मेरी माँ, my mother is the all in all for me मतलब मेरी माँ मेरे लिए सब कुछ है। और दोस्तों जब भी हम किसी वाक्य के अंदर is M R का प्रयोग करते हैं तो वो सिंपल प्रेजेंट का वाक्य होता है। तो ये जो हमारा वाक्य है ये है सिंपल प्रेजेंट का। तो इस लाइन का मतलब क्या हुआ? My mother is the all in all for me. For me मतलब मेरे लिए, मतलब कि मेरी माँ आ, मेरे लिए सब कुछ है। चलिए आगे देखिए, I could see this beautiful world only because of her. क्या मतलब हुआ? देखिए जब भी हम किसी वाक्य में सका सकी सके आ, का यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें कुड का प्रयोग करना होता है और सी का मतलब होता है देखना। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? I could see this beautiful world मतलब कि मैं इस सुंदर खूबसूरत दुनिया को देख पाया। तो कुड का मतलब होता है सका सकी सके या फिर पाया पाई पाए। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? I could see this beautiful world मतलब मैं इस खूबसूरत, मैं सुंदर दुनिया को देख पाया। ओनली because of her मतलब कि सिर्फ उनकी वजह से। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि I could see this beautiful world only because of her मतलब मैं इस सुंदर, इस खूबसूरत दुनिया को देख पाया सिर्फ उनकी वजह से। चलिए आगे देखिए, she has brought me up with utmost care love and affection. क्या मतलब हुआ? दोस्तों जब भी हम कोई ऐसा वाक्य बनाते हैं जिसमें हैज़ और वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है तो वो प्रेजेंट परफेक्ट का वाक्य होता है। तो आपको ये चीज़ याद रखनी है कि यदि आप कोई भी ऐसा वाक्य बनाते हैं जिसमें हैज़ या हैव के बाद थर्ड फॉर्म आती है तो वो प्रेजेंट परफेक्ट का वाक्य होता है। तो ये वाक्य भी हमारा प्रेजेंट परफेक्ट का है। और दोस्तों यदि हमारा सब्जेक्ट ही, शी या कोई भी सिंगुलर नाउन होता है तो उसके साथ हमें हैज़ का प्रयोग करना होता है। और दोस्तों ये जो वर्ड है ब्रॉट, ये आपने कई बार सुना होगा, ये ब्रिंग की थर्ड फॉर्म है। ये सिर्फ ब्रिंग नहीं है, ये अप भी इसमें साथ में है। और यदि सिर्फ अगर हम इस वर्ड के बारे में बात करें तो ये ब्रिंग की थर्ड फॉर्म है ब्रॉट, जिसका मतलब होता है लाना।
लेकिन आपको एक छोटी सी बात याद रखनी है कि यदि आप ब्रिंग के साथ अप लगाएंगे तो उसका मतलब हो जाएगा पालन पोषण करना, और इसकी थर्ड फॉर्म है ब्रॉट अप। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? She has brought me up, मतलब कि उन्होंने मुझे पाला है, या कह सकते हैं उन्होंने मेरा पालन पोषण किया है। तो दोस्तों ये हैज़ के बाद थर्ड फॉर्म का प्रयोग, तो ये प्रेजेंट परफेक्ट हो गया। और दूसरी बात मैंने आपको ये बताई कि ब्रिंग के साथ जब अप आता है तो उसका मतलब होता है पालना या पालन पोषण करना, और ये ब्रिंग अप की थर्ड फॉर्म है, क्योंकि प्रेजेंट परफेक्ट के साथ यदि जब हम वाक्य बनाएंगे तो वहाँ पर थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। तो ये थर्ड फॉर्म हो गई। तो इस लाइन का मतलब हो गया she has brought me up, मतलब उन्होंने मुझे पाला है, या कह सकते हैं उन्होंने मेरा पालन पोषण किया है। विद अटमोस्ट केयर, अटमोस्ट का मतलब होता है बहुत अधिक, अत्यंत, केयर का मतलब देखभाल, उन्होंने मतलब मुझे बहुत देखभाल से पाला है। लव, लव मतलब प्रेम, प्यार से। एंड अफेक्शन, दोस्तों अफेक्शन एक नाउन है जिसका मतलब होता है स्नेह या फिर लगाव। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? She has brought me up with utmost care, love and affection. तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ कि उन्होंने मेरा पालन पोषण किया है बहुत ही देखभाल के साथ, प्यार के साथ और स्नेह के साथ। तो अफेक्शन को आप नोट कर सकते हैं, ये भी एक नाउन है जिसका मतलब होता है लगाव, स्नेह या फिर प्रेम या प्यार। चलिए आगे देखिए, अकॉर्डिंग टू मी। दोस्तों अकॉर्डिंग का मतलब होता है अनुसार। तो जब भी आप कोई ऐसा वाक्य बनाना चाहते हैं जहां पर आप अनुसार लगाना चाहते हैं तो आप उसमें अकॉर्डिंग का प्रयोग करेंगे। जैसे मान लीजिए आप वाक्य बनाना चाहते हैं उसके अनुसार, तो आप क्या लिखेंगे? अकॉर्डिंग टू हिम या फिर अकॉर्डिंग टू हर, मोहन के अनुसार अकॉर्डिंग टू मोहन। तो आपको क्या करना है, अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग टू के बाद जो व्यक्ति है जिसके अनुसार वो है तो उस वहां पर उसको मेंशन कर देना है। तो यहाँ पर क्या मतलब हुआ, अकॉर्डिंग टू मी मतलब मेरे अनुसार। The mother is the, the mother is the most trustworthy friend. देखिए ट्रस्टवर्दी एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है भरोसेमंद, तो आप इस वर्ड को नोट कर सकते हैं। और मोस्ट का मतलब होता है सबसे अधिक, ट्रस्टवर्दी मतलब भरोसेमंद। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ, अकॉर्डिंग टू मी मतलब मेरे अनुसार। The mother is the most trustworthy friend for a person, मतलब एक व्यक्ति के लिए, एक इंसान के लिए जो माँ है वो क्या है, द मोस्ट ट्रस्टवर्दी मतलब कि सबसे भरोसेमंद दोस्त है, फ्रेंड है। तो दोस्तों ये बहुत प्यारा सेंटेंस है और ये बात बिल्कुल सच है जो यहाँ पर लिखा हुआ है कि अकॉर्डिंग टू मतलब टू मी मतलब मेरे अनुसार, the mother is the most trustworthy friend मतलब जो माँ है वो सबसे अधिक, सबसे ज़्यादा भरोसेमंद दोस्त होती है फॉर ए पर्सन, किसी भी व्यक्ति के लिए, एक इंसान के लिए। चलिए बहुत अच्छी लाइन है, बहुत सुंदर लाइन है। चलिए आगे देखिए, my mother is my best friend. Best friend का मतलब सबसे अच्छा दोस्त। तो क्या मतलब हुआ इस लाइन का, my mother is my best friend, मेरी माँ मेरी सबसे अच्छी दोस्त है।
I can share my good moments with her. Share का मतलब होता है साझा करना। और दोस्तों जब भी हम किसी वाक्य में सकता है, सकती है, सकते हैं लगाना चाहते हैं तो वहाँ सिंपली हम कैन का प्रयोग कर सकते हैं और कैन के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगानी होती है। तो ये जो शेयर है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, जिसका मतलब होता है साझा करना। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? I can share my good moments with her, मतलब मैं उनके साथ अपने अच्छे लम्हों को, गुड मोमेंट्स मतलब अच्छे लम्हे, अच्छे क्षणों को, पलों को कह सकते हैं, अच्छे पलों को क्या कर सकता हूँ, साझा कर सकता कर सकता हूँ। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि I can share my good moments with her, मतलब मैं अपने अच्छे पलों को उनके साथ साझा कर सकता हूँ। चलिए आगे देखिए। During my bad times, bad time का मतलब बुरा समय, मतलब मेरे बुरे समय के दौरान, ड्यूरिंग का मतलब दौरान होता है, आप इस वर्ड को नोट कर सकते हैं। ड्यूरिंग माई बैड टाइम्स मतलब मेरे बुरे समय के दौरान, I always find my mother with me. देखिए फाइंड एक वर्ब है जिसका मतलब होता है पाना और ऑलवेज का मतलब होता है हमेशा। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? ड्यूरिंग माई बैड टाइम्स मतलब अपने बुरे समय के दौरान, I always find my mother with me, मतलब मैं अपनी माँ को हमेशा अपने uh, पास पाता हूँ। I always find my mother with me, अपने साथ पाता हूँ। विद मी मतलब मेरे साथ। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि अपने बुरे समय के दौरान मैं अपनी माँ को हमेशा अपने पास, अपने साथ पाता हूँ। चलिए आगे देखिए, शी सपोर्ट्स मी। सपोर्ट का मतलब मतलब होता है साथ देना। और दोस्तों यहाँ पे एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहूँगा, आप इसे बिल्कुल ध्यान से सुने। जब जब भी आप प्रेजेंट इंडेफिनिट में कोई ऐसा वाक्य बनाते हैं जिसके अंदर आपका सब्जेक्ट ही, शी या कोई भी सिंगुलर नाउन होता है, तो वहाँ पर वर्ब की फिफ्थ फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। देखिए ये जो वर्ड है S U double P O R T, यहाँ तक ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है और यदि आप इसके साथ एस लगा देंगे तो ये वर्ब की फिफ्थ फॉर्म हो जाएगी। तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का वाक्य है। तो रूल के अकॉर्डिंगली यदि सब्जेक्ट हमारा ही, शी या सिंगुलर होगा तो हमें फिफ्थ फॉर्म का प्रयोग करना होता है। तो ये शी यहाँ पर हमने सब्जेक्ट के रूप में प्रयोग किया है, इसलिए वर्ब की हमने फिफ्थ फॉर्म लगाई है यहाँ पर। तो क्या मतलब हुआ? शी सपोर्ट्स मी, मतलब वो मे, मेरा साथ देती हैं। During those bad times, during मतलब दौरान, दोज उन दिनों मतलब उन बैड टाइम्स बुरे दिनों के दौरान। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? She supports me during those bad times, मतलब वो मेरा साथ देती हैं उन उन बुरे दिनों के दौरान, ड्यूरिंग दोज बैड टाइम्स। चलिए आगे देखिए, I have a strong admiration for my mother. देखिए एडमिरेशन को आप नोट कर सकते हैं। एडमिरेशन का मतलब होता है प्रशंसा, और ये एक नाउन है। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? I have a strong admiration for my mother, मतलब आ, मेरा मेरी माँ के लिए बहुत ही मजबूत एक क्या है, प्रशंसा है। चलिए आगे देखिए, My mother is very hard working. दोस्तों हार्ड वर्किंग एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है मेहनती। My mother is very hard working, मेरी माँ बहुत मेहनती है। And dedicated to her works, dedicated भी एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है समर्पित होना। तो क्या मतलब हुआ कि मेरी माँ बहुत मेहनती है और समर्पित है टू हर वर्क्स, अपने काम को लेकर या अपने काम के लिए। आई हैव लर्नड, दोस्तों ये लर्न की थर्ड फॉर्म है और जैसा आप जानते ही हैं मैंने ऊपर आपको बताया है जब भी हम प्रेजेंट परफेक्ट में कोई वाक्य बनाते हैं तो वहाँ पर हैव के बाद थर्ड फॉर्म का ही प्रयोग किया जाता है और सब्जेक्ट यदि आई हो तो आई के साथ हैव आएगा। और लर्न का मतलब होता है सीखना, आ, कोई चीज़ को सीखना या फिर याद करना। तो क्या मतलब हुआ, आई हैव लर्नड, मैंने सीखा है, फ्रॉम हर उनसे, दैट की हार्ड वर्क ब्रिंग्स, जो हार्ड वर्क है मेहनत है, ब्रिंग्स लाता है सक्सेस सफलता। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ, I have learn from her, मैंने उनसे सीखा है, दैट की हार्ड वर्क ब्रिंग्स सक्सेस, की जो मेहनत है, हार्ड वर्क मतलब मेहनत है, ब्रिंग्स सक्सेस, वो सफलता लाती है। चलिए दोस्तों बहुत ही सुंदर लाइन है और ये बात बिल्कुल सच है कि मेहनत करने से ही इंसान को सफलता मिलती है। चलिए आगे देखिए, शी डज हर वर्क्स, वो अपने काम करती हैं ऑल डे, पूरे दिन, विद अ स्माइलिंग फेस, मतलब एक मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ। स्माइलिंग फेस मतलब मुस्कुराता हुआ चेहरा। She not only prepares delicious food, मतलब वो सिर्फ आ, <clears throat> अच्छा स्वादिष्ट भोजन नहीं बनाती हैं फॉर अस, हमारे लिए, बट ऑल्सो, लेकिन आगे देखिए, she does not forget to take care of us, मतलब वो नहीं भूलती हैं। दोस्तों फॉरगेट का मतलब होता है भूलना, तो आप इस वर्ड को भी नोट कर सकते हैं। फॉरगेट का मतलब भूलना होता है और ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। और जैसा ये नेगेटिव का वाक्य है तो जब हम <clears throat> प्रेजेंट इंडेफिनिट में नेगेटिव का वाक्य बनाएंगे तो सब्जेक्ट हमारा शी, ही, शी या सिंगुलर होगा, तो उसके साथ डज नॉट का प्रयोग किया जाता है। और आपको ये चीज़ भी याद रखनी है कि डू नॉट डज नॉट के बाद हमेशा ही वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ, she does not forget to take care of us, मतलब वो हमारा ध्यान रखना नहीं भूलती हैं। फॉरगेट मतलब भूलना। आगे देखिए, she is the decision maker of our family. दोस्तों डिसीजन मेकर का मतलब होता है निर्णय लेने वाला। तो क्या मतलब हुआ, she is the decision maker of our family, वो हमारे परिवार की क्या है, निर्णय लेने वाली व्यक्ति हैं। तो दोस्तों ये एक छोटा सा पैराग्राफ था और मैंने पूरी कोशिश की यहाँ पे आपको हर वर्ड की मीनिंग बताने की, और शायद ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है यदि आप इसके ऊपर टॉपिक बनाते हैं या फिर पैराग्राफ बनाते हैं। और दोस्तों यदि आपको मेरा प्रयास अच्छा लगा हो तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं यदि आपका कोई सुझाव हो। सुनने के लिए thank you so much, have a nice day and bye.